कुन अतिरेखन वाड़े नोजवानों वीरों पैणों बच्चियों सार्यानू इकवारी वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते नमी वापी कटना जड़ी के बहुत सारे लोकानू चंगी लगी बहुत सारे लोकानू बुरी लगी ओदे ते अपां विचार करनी है ओ है साड़े साब का मुक मंतरी प्रकास सिंग बादल जी उना दे चलाने तों बाद गल ए है के उना दे मौदे उते जो अकट होया उते अपनी लामिसाल इकट है सारे पारत दे विचों लीड़ लोक आए पर इना ने रसमा दी पूर्टि करने हूंदी है साड़े समाज दे विच पर चलता है के मरंतों बाद तां दुशमन दे नाड़ भी परवारनल हमदर दी करीदी हों दी है ए प्रमप्रावा ने उना नून नहीं ते लोकाने निंदने के ता मरे तों भी दुश्मनी इनने नहीं त्यागी ओताने रस्मा पूर्तियां पर असलियत जड़ी है ओदास जिनी समझे ओदे मतावक आप जी नरसांजी कर लगे है के 95 साल दी उमर पो के सरद किड़ा मजबूत इरादे वाला मजबूत सरीर वाला मजबूत दमाग वाला जड़ा किसे भी उतरा चड़ा नू अपने दमाग दे उत्ते हावी निसी होन देंदा बेयंत मुश्कलां बेयंत खुशियां तरां तरां दे उतरा चड़ा आए पर ए लगातार तंद्रुस्त रहे के 95 साल तक जिन्दगी बतीत कर गया फिर सत्तरतों बहत्तर तक पाव के उनीस सो सत्तरतों उनीस सो बहत्तर तक जदों बादल जी मुख मंतरी बनेने पंजावदे ओस वक्त जड़ी कटना एक पुला दिती गई है ओ बहुत दर्दनाक सी होर भी कटना माने मैं अगे तो अड़े तक नलसंजियां करांगा के ओदों नकसलवाडी लहर पंजावदे विच उठी सी सिख नौजवान ही सन सारे ते पर उनने नकसलियां दा नाम रख्यासी हत्यार बंद होके ओ ऐ अपने टंग दी जादी लेना चाहूँ दे सन ते उनननू बेयंत तसीह दे दे के बेरैमी दे लाल पुलस दे रहीं कतल करवाया गया ते एथों तक जीपान दे पिछे कसी इट कसी इट के उनननू मारे गया ते उनना दा पंजावदे विचों नमो निशान मिटा देत की तो एहो जे नौजवाना नू किन्या नू मारे ए गंती तो बार है कोई पड़ताल नहीं हुई ए पहला वड़ा दर्दनाक हादसा सी जड़ा के कटना कर्म नू अंजाम दिता है शिरी प्रकासिंग बादल ने फिर 1975 दी अमिर्जनसी दे ब्रोद विच पारसरकार दे ब्रोद मोर्चा लाया तकरीबन 60,000 सिख बादल दे आके लगके जेड़ां भी चले गए ते उन्नी महीने तक ए मोर्चा चले आ ते उन्नी महीने 60,000 सिख जेड़ां च रहे अंदाज्या लाओ उना दे करांदी उना द से प्राप्तितों ओं मोर्चा खत्म कर देता गया उन्नी मिने तो बाद फिर एसे तरह 1978 दे विच नरंकारियां दे नलसिखांदा टकराओ पैदा होया ते ओं टकराओ किसे बार दे बंदे ने पैदा नहीं सीकरवाया दलबीर संग पत्रकार दी कताब दे विच नेड़ें ब्रोद विच सिख अकठे होके गए सी गोडी नरंकारियां ने नहीं चलाई जिड़े ओथे उन्हा दी सुरुख्या वास्ते पुलीस मलाजमसन उन्हा ने गोडी चलाई सी ते एस तरह 17 बंदे ओथे लेखे लागे सी ते 70 दे नेड़े तेड़े जखमी होय सी ते ओदो प एसांचों बरी कराके करो करीपे इदेन दे विच वी एसे दा बड़ा हत्थ बननेया जान्द हैं फिर 1922 दे विच एसवाई अल दा ब्रोद कीता प्रकासिंग बादल अते बाकी अकाली पार्टी ने मर्न मारं दे दमगजे मारे गए पर एसवाई अल नैर दा मोर्चा पर सर लजाया गया जानी के राजनीत का मंग नू तरम दे नल जोड़ देता गया ओथे पाई जर्नेल संग दे नल रलके वड़ा मोर्चा होर किसम दा ला देता गया ते एसवाई अल बिच जोड़ लई गई ते बाकी बंदी सिंगा नू रिहा करो सा दे नल इनसाफ करो सा ओ अकाली दलदा साथ छड़ गईया इना ने तर्मनू मननवाड़या ने एकल्या ने अंबर सर्तों गिरफतारिया देनिया शुरू कर देतीया फिर एसे तरी कपूरी बोर्चे नू दरवार साथ लेंदा गया इनू ता अर्मक रंग देता गया अरदासां करके जथे पिजे जान लगे ता जेड़े लोग तंतरवाड़े दुजे लोग सी ओपलां फिर साथ क्यों देने इस तों बाद दरवार साथ ते जड़ा आक्या जंदा है फोजी हमला होया उकी दी रजाबंदी नड़ होया बे अंतवारी अकवारांच एक ट्रामा चप चुकिया ने समें दे अकाली लेडरा ने पार सरकार नूं सहमीती दिती चिठिया लिखिया ओ चिठियां अकवारांच आचुकिया होया ने के साड़े बस्तों 12 हो गया पाई जरनायल सेंग साड़े आखे तों नहीं मनदा तुसी आपनी शक्ती दी वरतों करके इन उद्रवार सह Till चों बारकट ये सब कासे ते कभजा कर चुक्या हुए है ते एस गलनू भी बहुते लोका ने याद नहीं रखेया पुला आधता गया के साधे लीडरा ने भी पारसरकार नू चिठिया लिखिया ने हम लेतों तुरंत मगरों प्रकासेंग बादल अपने पेंडतों चलेके चंडी गड़ विच पहुंच गया ओथे जाके चंडी गड़ दे विच प्रेस कानफरांस करके सिख फोजिया नू बगावत करंदा अपील कीती ते जड़े होर सिख बड़े बड़े आउद्याते लग के होए सी सरकारी मलाजम सी किसे भी था कोई सिख पंजाब जां पंजाबतों बार सी उनना नू अपील कीती गई बादल जी बलों के तो सीपार सरकार दे ब्रुद जंग दे भी शामल हो वो ते अमरसर ते हमला हो गया अमरसर नू चाले पादे हो ते इदा असर ए होया नहीं ही फोज दे ब्रुद बगाबत कर देती ते ओ कुछ अमरसर नू चल पे कुछ अपणिया थामा ते लड़न मरन लग पे ते उना दी जिंदगी दे विच जो वाप्रया ओ ब्यानतों बारा है किन्ना समा तक ओ फोजी पाई जेला चे रोड़ दे रहे क्योंके फोज द नहीं होर बहुत सारे जड़े प्राह सी पैणा सी ओ बेयंत मुश्कलां दे विच्चों दी लंगे ते ओ बादल साव दे अपील कारंतों बाद उना ने अपनिया नवकरियां तों अस्थीफे देते ए भी बादल दी उना नू अपील सी 1985 विच परदान मंतरी रजीव गंदी ने एस दरवार साव दे हमलेतों बाद हरक्यांद सेंग लंगोवाल जो अकाली दलदा परदान सी सुरजी सेंग बरनाडा अते बलवन सेंग नू बलाके समझा उता कर लेया बादल नू उना ने ना बलाया ते बादल जी ने एसे गुसे दे विच बहुत सारियां चाला चलियां ते कुझ ही समय दे अंदर हरक्यांद सेंग लंगोवाल परदान अकाली दलदा शेरपुर विखे 1985 दे विच कतल हो गया अर बेरो दी डैरी दे पन्ने पुस्तक दे विच तोसी एवेरवा पढ़ सकते हो के ओदे विच कीदा हाथ हो सकता है कीदे वल एसुई को मदी है क्योंके ओदे विच बादल जी नू जीरो कर देता गया बरनाडा लंगोबाल अते बलबन सिंग नू अग्गे ले आंदा गया ते एने किडियां किडियां साशा चलियां एर बेरो जी ने सारा कुछ ब्यान कीता होया है ते फिर अगों दरवार साहिब ते फोजी हमले दे रोस वजों सरदार अमरिंदर सिंग जड़े के पट्याले दे किसे जमाने चे इना दा खांदन राजी महराजी होया करदा सी एक कांगर्स दा एक सिरक्टमा लिडर कांगर्स जों अस्तीफा देके अकाली दल्दे विच आ गया कांगर्स इना ने चाट देती अकाली दल्दे विच इना दी चंगी शाक बनगी पार her गार ने सुरजी सिंग बरनाडा नूँ जदों चोना हुई या ओदों मुख मंतरी सुर्जी सिंह बरनाळा नूं बना देता अमनंदर सिंह नू कोई वड़ा अवदा ना देता गया ते छोटे अवदे लेंड़तों इना ने इनकार कर देता शमापा के इना ने आपस दे विच्छ तालमेल बनाके सुर्जी सिंग बर्नाडा दी जो सरकार सी ओदेतों वक्ष होगे अपना बौ मत उना दिनाल ना रखेया, सैमती ना रखी ते सरकार कटगिंटीच रहेगी ते ओ सरकार टुट गई ते बादल ने ओ सरकार आप तडवाई ते जदों देखेया के सुर्जी सिंग बर्नाला ते मुख मंतरी दे अहो दे तों ले गया ते फिर अमरिंदर सिंग नाल भी वगाड़ पालेया ते अपमान करके अमरिंदर सिंग नुबी अकाली दल्चों बापस जानते मजबूर कर देता गया ओ फिर कांगरस दे बीच पहले ते दबाव बना के सुरुजी संग बर्नाला दी सरकार तां तुड़ाई दिती बलके सुरुजी संग बर्नाला दे लड़के गगन दीप संग ते बलात कार दा केस भी पवाद ता ते ओ भी एक नवकराणी तों बाद दे विच पामें ओ मुकर गई के एहोजा कुछ नी सी होया पर गगन दीप सिंह दि आते शुरजी संघ बरनाला दी राजनीत की जिंदगी बरबाद कर दिती गई इस्तों बाद सुरजी संघ बरनाला पंजाब दे बिच इज़ितमाननल रह नी सकया इसंने पारसरकार लग एक में को के सला मश्राब करके सुरजी संघ बर्नाडे नू पंजाब विचों चले जानवास्ते मजबूर कर देता उने बार दे सुब्यां वेच गुवर्नर दियां ड्यूटियां जुम्हवारियां समाड लियां पर पंजाब दी राई निती विचों सुरजी सिंग बर्नाडा जीरो हो गया इस तों बाद बेयंत सिंग इजिए पंजाब दा मुख मंतरी जदों उदा कतल हो गया ते ओधे संसकार ते कोई सिखन आ गया क्योंके सारें दे मनाच ए रोज सी के उने सिखन आ जो आना ते बहुत कठोरता ना विहार कीता है बहुत सारे सिखानों मारे है एस ते कार्ण लोंकी ओधे संसकार दे उत्ते ना गए ते केवल ते केवल प्रकास सिंग जी बादल चादर लएके ओदे ससकार ते बियंसिंग दे गया ते अपने उना दे अगे नंबर बना के आया फिर के पीएस गिल समेद सैनी एजहार आलम खान विरुद जदों बाद दे विच इदी सरकार बनी और दों परकास सिंग बादल ने पहला तक हें दा सी के पीएस गिल बड़ा जालम है ज़ार आलम खान बड़ा जालम है पर बाद दे विच उना दे बुद जोNewक मंत्री बन कोई प्रतालिया कमिशन ना बनाया कोई कारवाई उना दिब्रुद ना कीती बलके इजहार आलम खान नूता इनने अकाली दलदा एक वड़ा अवदेदार भी बना देता ते इस तरह सिखांदियां पावना मानू को चलके रख देता गया फिर मुकदमें दा समणा करन वाले जा जेला विच बंद पुर्स वालेया नू प्रकासिंग बादल ने सरकारी ख जानने विच्चों मोटियां रकमा देतीयां मुकदमें लड़न वास्ते ते नाली उना नू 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 कुरी ते बहाल भी कीता गया कार बैठेया ते उना किसे नू अपने बलों सयादी शपारिश ना कीती ते सगों उना दी हमायद दे विच्च पो गुद्दा रहा ते उदू पहला एक आएक के नो जोना नू प्रकांदा रहा के पुल्स ने बहुत जुल्म कीते ने साडेते पर आप जदों उस गदीते आ गया सब कु कुल्डीब सिंग जो के अरटायर जज साव सप्रीम कोड़तों सन उना ने पीपल कमिशन बनाया ते उना ने बे दोस्या नू मारे जान दी परताल का रंदा परबंद कीता जदों पुलिस मलाजमा ने आखिया के बे दोसे तां असी भी बहुत थामाते मरे यां तां सरदार कुल्डीब सिंग ने कहा के तो अड़ी भी सनवाई होवेगी तो अड़े केस भी अते होर बे दोसे जड़े मारे गए लोक ने उना दे केस भी मैं अदाल्त नू दे मांगा सरकार नू कापी दे मांगा ते उना दा फर्ज बनदा है के ओ फिर आम लोका नू इनसाफ देन प के इना नू बरबर अदाल्त लौन दा बरबर सरकार चलौन दा कोई हक नहीं है एक हम सरकार दा है असी आपे परताड करांगे दोशिया नू सजा दे मांगे एस नू एहोजे कमीशन बनावन तो सरदार कुल्दीब सिंग नू रोक या जावे ते हाई कोट ने इदे ते रो सके तो इस तरह एस मकदबें तो जदो रोक लग गई ता सरदार कुल्दीब सिंग बादल जी दे कार चले गए मुख मंतरी प्रकार सिंग बादल दी कोठी चंडीगर चले गए ते मिलन वास्ते बाहर किना लमा समा उड़ी कीती ते फिर मिलन दा समा देता जदो सब करने लगे मेरे कोले टैम नहीं है तुसी जा सकते हो ए जदो कम करना होया असी आप करांगे ता पत्रकारा ने जदो सरदार कुल्दीब सिंग नों पुछिया के अंदर की बनेया उखन लगे होन बादल सब कोले टैम नहीं है ते उन्हाने मेरी गलवी त्यान नहीं सुन कर देता है ते एस तरह ए उदास मंदेनल बाप सागे पाई सरदार कुल्दीप सिंग जी एसे तरह सान दो हजार छे विच श्रोमणी कमेटी अकाली दल आते होर सिख यते बंदियानू कैके प्रेरना करके द्यालपुरा पाई का विखे दसम गरंथ दे वड़े पदर ते अख कर्मक लोक भी तकतां दे जते दार भी डेरे दार भी नेंग जते बंदियान भी दो हजार छेज पहुंचियां तांके सत दियां चोणाच असी जित हासल कर सकीए गुरु गरंथ साव दे ब्रब्र दसम गरंथ दा अखंड पाठ करवाया गया जते दार आप सारे उते हाजर सी ते ए बड़ा पाप कर्म भी कीता गया फिर जते दारां दे ब्रोध विच्छ सरदार जगिंदर संग सपोक्समेन बालया ने अते अकालियां दे एस कोकर्म दे ब्रोध बहुत लेख लिखे अपने अखवार दे विच्छ ते जते दारा नू अपनी कठपूतली वांग व करबादे ते सरदार जगिंदर संग नू पन्ति विच्छों शेख देता अते उना ते कई सारे मकदमें दर्ज करबादे ते कई साल लगातार ओ थाओं थाई मकदमें पोगुद्दे रहे एसे तरह सपोक्समेन दे रही अते अपनियां किताबादे रही बहुत लगा तार इना दुष्ट कम्मा दी अलोचना करदा आरेया सां एस अलोचना दे कारण चार थाई मेरे ते मकदमें दर्ज करवा देते गए मेरे ते हमले होए मेनू पंथ विच्चों छेक्या गया ते दस दिना वास्ते मोगा जेड़ दे विच्च भी मेनू बंद कर देता गया लखार पईया लाके मैं पंच साल मकदमें पुट के किनियां परेशानियां चलके फिर के ते बरी होके आयां दो हजार सतारांच बरी होयां किने साल मेनू मकदमें अच रोड़े आ गया है एस अखवती सिख मुखमंतरी आते अकाली सरकार वलो फिर गुर्दवारें दी गोलक नू चोना वास्ते के में बेरे मीनल वरतेया जन्द है ते अकाली दल्दा काठो वे ते लंगर गुर्दवारें चो वरताया जन्द है खर्चा गुर्दवारें ते पाया जन्द है फिर सौदा साद नू जते दारां तो माफी दवाई गई सी ते जथे दारानों कठपूतलिया मागू वर्तिया जांदा रहे है इना दी अपनी कोई है सीत नहीं जथे दारान दी जिमें का नमरोड के दिल चाहे ते उसे तरह इना तो कम ले ले जांदा है सौदा साथ ते दर्ज होई मकद में सारे बापस ले ले गए दो हजार बारा दे विच्च जड़े उने गुरू गोविन सिंग दी नकल करंदा ओ पहरावा पैनन दे कारन उधे ते मकद में दर्ज होई ने ओ सारे बापस ले ले गए फिर तमाकू कमपनियां तो प्रकाश सिंग बादल दी सरकार ने चोन फंड बे अंतवारी ले आ ते नाड उना नू अजाज दिती के पंजाब दे विच्च तोसी कारो बार तमाकू दा कर साक दे हो कदी सोच के देखो एक पासे तमाकू बज्जर करैत आखी जंदी है दुजे पासे अकाली पाई अमर तारी सिख पंजाब दा मुख मंतरी तमाकू कमपनियां नू पंजाब दे विच्च अपनियां कमपनियां फैक्टरियां लौन दी अजाज़त दे रहे है ते उना तो सा कोज आपोता पि पैगी ते लीडर पैसा कमाउंड लग पै रेत माफिया केबल माफिया कार पारेकिंग माफिया ड्रग माफिया ये सारे अपनी मुथी विचिक विच कैद कर ले तु इना तो बेयंत पैसा एे लोक कमाउंड दे रहे अपने कार्जकाल समें राज्टा नि만 चंडीगर दे हक विच कुछ भी कदे ना बोलिया कोई मोर्चा ना लगिया अपने राजकाल दे समें ऐसवाई यल्दा मुद्दापला देता अपने राजकाल समें बंदी सिखलां दा मसला कदी ना उठाया नहीं ते बहुत सारे मसले हल हो जाने सी पंजाब दी सरकार कोड़ मुख मंतरी कोड़े बहुत सारे कनूनी हक होया कर देने फिर एसे तरह 2004 विच सरदार गुर्चारन सेंग टौड़ा चलाना कर जन देने पहली अप्रायल 2004 नू ए दे विच भी बहुत कोई अखवारां चा चुके है के ओस दी मौत भी शक्की हालत चो होई है लोकां दे बहुत कोई उड़े है बहुत कोई चले है ते अखवारां ची भी बहुत कोई आ चुके है फिर एहो जे कम करदे रण दे बाब्यूद भी 2012 विच गुलाम जैनियन दे मालक जथे दाराने प्रकासिंग बादलनू पंथरतन अते फखरे कौम सनमान देके बड़ा करंदा यतन कीता इक इनाम ने देता एक सनमानने देता एक ठे दो दिते गए की पंथरतन ते फखरे कौम ते दो मान दितते गए प्रकासिंग बादलनों की करंदें बदले शिख हँंदा खातमा करना सिख johnยड ला ए शिख मंगां दी पूर्ति कदे भी ना करना अवाय तक ना उठाउनी ते एदे बट्टे जथेदार इनानु सर्मान्त कर रहे ने। यखमी होगे ते ओ दो हजार पंदरां तो लएके अज तक पड़ताणां ते बहुत होगियां पर किसे नू दोशी नू सया ने मिली अंतले समय प्रकास सिंग बादल सुखबीर सिंग बादल अते होर जड़ जुम्मेवार बंदे सी ओ अदालत ने विच फ्रीद कोट जाके प दसेगा फिर गुरू ग्रांसाइब दे 328 रूप गयब होगे किसे नू पता नी ते सारे खामोशने सारे सेख लिडर गुंगे बोले बनगे जथे दार जी इना दे जीह जुरिये बनगे बादल देगे सारे अपने हत जोड के खड़े रेंदे सी ते कोई भी सचाई ते सारे रिष्टेदार अपनी नू अपने कणमेटे ते अपने सके सबंदी दूर नेड़े दे ओ सारे ही राईनीती चलायां दे ते सारी राईनीती ते इना दा प्रवार्दा कवजा हो गया फिर बसां अते ट्रक कां ट्रांसपोर्ट अनगेंत ये पंजाब ही नहीं दिल्ली एरपोर्ट तक बादल दियां और बिट बसां अते होर जड़ियां बसां सी ओ बादल दा ही कवजा हो गया आज तक पंजाब रोड बेज दियां पी आर टी सी दियां बसा नू ओस टर्मिनल ते जान दी अजाईत नहीं मिली हालांके बादल दी सरकार एथोंच खत्म हो गई पर सरकारी बसानू उनना जरूरी टर्मिनल ते जान दी अजाईत नहीं है बादल साव दियां और बिट बसानू ओसे जान दी अजाईत है जड़े के महत पूर्ण τर्मिनल ने दिली एरपोड ते पाव के पारस सरकार देनल बहुत जादा एदी नेड़ता सी क्योंके पती- पतनी दा रिस्ता इनने बनाया होया सी। चोणा बिच हारदियां ही बहुते अकाली अज देख लो के पाजबा बिच जा रहे। की करना है पाजबाच जा रहले ते उन्हानू कोई शर्म नहीं आई के पाल्टियां एड़ी शेती बदलांगे ते लोक दिया नजरांच साधी इज्जत किन्नी करवेगी। फिर किहा जांदा है महराजारण जी सिंग ने अनेक नीतियां वर्त के सिखानू राज दे मालक बना देता। सिखानू अकठेयां करन वासते किसे नू पागवट प्रा बनाया ते किसे नड रिस्तेदारी पाई किसे ते दबाओ बनाया ते किसे नू गदी तों लाके जीरो कर देता पर उन्हें अपने राज पाटनू बदाया ते कई सारे पाई एक एदन देने के उन्हें जी हरी सिं टो जंग लड़न जोगे सी पिछले लंगे समें तो जंगे ही लड़ सी राज्करना ओंदासी मुसलमान recogn करना अंदासी हिंदुआ नूर्ट राज्करना और्णी योदों गॉर्या नूँ उन्हें राजनीत परवंद नूँ ठीक रखण वास्तें इना ते रानू अपने सलाकार बनाया ते सला लाएके फैसला अंतम महराजा रणजी सिंग दा हुंदा सी उन्हें दुनिया दे विच्च साड़ा नाम रोशन कर देता के सेख भी कोई कौम हैगी या जे उन्दी जाग दी ते दुनिया दे वड़े लीडर बदेश मंतरी परदान मं आके ओ महराजा रणजी सिंग नाल समझाव ते कर दे सी ते अपने देश चो उन्हान नू बलावना ओदे बंदयानू ते अपने आनू पे जना ते बड़े बपार करना ए सारा कोई चल्दा सी ते उन्हान ने सानू पहली वार राजदे मालक बनाया पर बादल जी ने ए अ अधनाम हो गए ने बस मारकाट दवारे उबार देती ते विद्यानू पासे कर देता सारे विद्यक अधारे सकूल कालिज यूनिवरश्ट्रियां लग पग फेल हो चुकी यां ते जड़े प्राइबेट अधारे ने ओ बेयंत वड़ी लुट मचा रहे ने साड़े नौज अत्रेज पाके जा रहे ने ते ओ भी सारा कुछ बादल जी दा बहुत वड़ा उदे विच रोल है ते उन्ज बादल जी पंजाब साल तक अकाली दल दे प्रदान ते पंजाब दे विच राईनीती ची चाय रहे ते पंजवारी मुख मंत्री बनगे पोचमी दस्तार सोनी दाड़ी गत्रे किरपान दर्शनी सिख ए सारा शकल सूरत तां बहुत सोनी सी पर सिखानों दिता की ए तुसी आप अंदा जाला सकदे हो सिख पाईयो पंजाज साल तक सानों पता ही ना लगया के बादल जी साड़े अपने ने के साड़े अंदर खाते खात में बढ़े रा सास्ते बिकन लग पए यह बोटां पापा बार बार इसे ने के साफी खत्म हो गया पाइवेस अकाली दल भी खत्म हो गया पामें साफी इजत्म आप्र सानु समझी ना आई के कौन साड़ा हम धर्द है कौन साड़ा ब्रुद्धी है ते फिर अग्गों नू समझी कि में आवेगी सानु बहुत सोच समझी के अपने राजनी ते कि चुड़ने पहनेगे जड़ा को जो कर रहे ने ओते निगरानी रखनी पवेगी ते केवल अखा म पीट के बोटां पादेन दे नाल गल नहीं बढ़नी दुनिया बहुत अगे लंग गई है अपन अजे बहुत पिछेयां ते अपनु सार्यानु साबदान होना पवेगा ते जेड़े भी राजनीतिक लोक साड़े नाल कोई वैदा करके तोखा कर देने उनानु कनून दे द साबदान करना पवेगा कि ते ए भी पहला वरगी ना बन जावे जिमें के पहला पंजाब दी तवाही होई है ते होर तवाही ना हो जावे साबदान होना है ते अपने फरजानु पछानन आ अपने हाक भी लेने ने ते फरज भी पूरे करने ने इतने के बचन प्रवान कर करने हो या पुलाने खिमा करना वाही गुरुजी का खाल सा वाही गुरुजी की पते